Work and Energy Chapter का Work हम पहले पढ़ते हैं कि Work हम कैसे बता सकते हैं, होता क्या है। तो इसका कंसेप्ट कुछ ऐसे है कि सपोज एक बॉडी है, उसका मास एम है, हम उस पर एक फोर्स लगाते हैं एफ फोर्स, ठीक है। हमने मान लिया हमने उसके ऊपर एक फोर्स लगाई एफ। अब इस बॉडी ने अपनी पोजीशन को चेंज किया, मतलब इसने एक डिस्प्लेसमेंट कवर किया, ये डिस्प्लेस हुई, तब हम कहेंगे कि वहाँ पे Work डन हुआ है। मतलब अगर हमने फोर्स लगाया है तो साथ साथ डिस्प्लेसमेंट भी होना चाहिए, then there is Work done, ठीक है। पता लगा हम फोर्स लगा रहे हैं लेकिन डिस्प्लेसमेंट नहीं हुआ तो Work डन नहीं माना जाएगा। ओके, जैसे कि मान लीजिए जैसे वॉल है, दीवार है, दीवार पे हमने बहुत सारी फोर्स लगाई तो कोई दीवार जो है वो मूव तो नहीं करेगी, वहीं की वहीं रहेगी, खूब फोर्स लगा लो। हम अपनी फोर्स की बात कर रहे हैं, हम कोई बुलडोज़र की फोर्स की बात नहीं कर रहे हैं। तो उसमें मतलब फोर्स लगाई लेकिन कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं हुआ, कोई मूवमेंट नहीं हुआ, तो हम वहाँ पे कहेंगे कि वहाँ पे कोई भी Work डन नहीं हुआ है, ठीक। मतलब फोर्स के साथ साथ डिस्प्लेसमेंट भी होना चाहिए। अब हम कुछ कंडीशंस पढ़ेंगे कि Work कब डन होता है, कब नहीं डन होता है। तो ये आपको Work डन और नो Work डन की कंडीशन ये वाली जो पता चल गई, बेसिक चीज़ ये है। इससे पहले चलिए डेफिनेशन देखते हैं। तो Work डन को आप जो है वो दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। एक डेफिनेशन आप ये कह सकते हैं कि when a force is applied, okay, you can name the force as F, when a force F is applied on an body and it get displaced, then the, then there is said to be Work done. Okay, एक इसकी बहुत छोटी, बहुत ही छोटी डेफिनेशन होती है, ये तो एक बेसिक, अ, डेफिनेशन है, एक फार्मूला बेस्ड डेफिनेशन भी इसकी होती है। तो पहले मैं ये लिख देती हूँ, when a force F is applied on an object and it get displace, then it is said to be Work done. Okay, so main definition ये है, बट, uh, बच्चे तो इतनी बहुत सारे होते हैं, नहीं लिख पाते हैं, तो आप वो एक शॉर्ट डेफिनेशन है वो भी ले सकते हैं। वो लिख सकते हैं कि the product of force and displacement is called Work done. ये सिंपल, ये जो वन लाइन डेफिनेशन है ये आपको इसके फॉर्मूले से मिली है, ठीक है, जो कि होता है W equals to F dot S. But जब हम कोई एंगल यूज़ करते हैं तो हमारा फॉर्मूला भी चेंज हो जाता है, हो जाता है W equals to F dot S cos theta. So Work is the product of force and displacement. ये आपकी बहुत शॉर्ट डेफिनेशन है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये जो डेफिनेशन है ये इसके फॉर्मूले से बनी है, so we can write its formula W equals to F dot S या फिर F dot S cos theta.
तो जो थीटा होता है यहाँ पे वो एंगल बताता है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का, ठीक है। सपोज आगे हम पढ़ेंगे तब बताएँगे। तो सपोज हमने क्या करा, फोर्स लगाई और जो बॉडी है वो 90 डिग्री पे डिस्प्लेस हो रही है, फिर जो हमारा डिस्प्लेसमेंट है वो फोर्स के अकॉर्डिंग किस एंगल पे हो रहा है, मतलब हम ग्रेविटेशनल फोर्स की बात करें या जो हमने फोर्स अप्लाइड करी उसकी बात करें, तो उस हिसाब से हम वहाँ पे एंगल देखते हैं। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला है W equals to F dot S cos theta है, और जो थीटा है वो angle between F and S, F means force and S means displacement. अब हम कंडीशंस बताएँगे। तो पहली कंडीशन होती है Work डन की वह कि हमारे पास एक फोर्स होना चाहिए, हमने बॉडी पे एक फोर्स लगाया होना चाहिए और बॉडी में डिस्प्लेसमेंट भी होना चाहिए, तभी हम कहेंगे कि Work डन हुआ है। अब हम लाइन बाय लाइन डिस्कस करते हैं। पहली कंडीशन होती है कि कब हमें Work पॉजिटिव मिलेगा। जब हमारे एक बॉडी मा है, उसका मास एम है, हमने उस पर एक फोर्स इंप्लीमेंट किया और उसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो उसी डायरेक्शन में हुआ जिस डायरेक्शन में हमने फोर्स लगाई, ठीक है। सपोज हम किसी भी बॉडी को पुश करते हैं तो जिस डायरेक्शन में हम पुश करते हैं उसी डायरेक्शन में मूव होती है, तो यानी कि सेम डायरेक्शन हुआ, ऐसे में Work डन जो होता है पॉजिटिव होता है। अब सेम डायरेक्शन है मतलब एंगल जो है उनके बीच का वो ज़ीरो डिग्री है, और जब एंगल ज़ीरो डिग्री होता है तो अगर आप वैल्यूज़ में रखेंगे मतलब कॉस ज़ीरो, तो कॉस ज़ीरो की जो वैल्यू होती है वो वन होती है, ठीक है। ये आपका जो कॉस और साइन इन सब की वैल्यूज़ आप टेंथ क्लास में स्टार्टिंग में पढ़ना शुरू करते हैं तो कॉस ज़ीरो की वैल्यू वन होती है। तो जब फॉर्मूले में पुट करते हैं F equals to F dot S cos theta means F dot S cos zero, that will become F dot S into one and that will be F S, ठीक है। And this is the positive work done, और आपको मैक्सिमम इसी कंडीशन में मिलता है, ओके। सो मतलब जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक ही डायरेक्शन में हो, ठीक, ज़्यादातर आपको यही कंडीशन मिलेगी। भाई आप जहाँ पे भी आप, आप पुश करो या पुल करोगे तो जब पुश या पुल में जिधर फोर्स की डायरेक्शन होगी उधर ही आपका डिस्प्लेसमेंट होगा। चलिए सेकंड पढ़ते हैं। एक बॉडी है, उसका मास एम है, उसमें हमने एक फोर्स इंप्लीमेंट करी, ठीक है, लेकिन जो डिस्प्लेसमेंट है वो उल्टी डायरेक्शन में हो रहा है। अब हम एक ऐसी फोर्स की बात कर रहे हैं जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट और फोर्स जो है वो उल्टी डायरेक्शन में हो रहा है, तो Work डन जो होता है नेगेटिव होता है, ठीक है। अब जब दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है तो इसका मतलब उनके बीच का एंगल कितना होगा, 180 होगा, और जो कॉस 180 होता है उसकी वैल्यू होती है माइनस वन, ठीक है। अच्छा चलिए एग्जाम्पल देख लो, जैसे फ्रिक्शनल फोर्स। अब जिधर हमारी फ्रिक्शनल फोर्स लगती है हम उसकी उल्टी डायरेक्शन में मूव करते हैं, तो यहाँ पे हमने अपने, हमने यहाँ पे फ्रिक्शन फोर्स के सेंस में बात करी है। फ्रिक्शन फोर्स की जो डायरेक्शन है और जो हमारे मूवमेंट की डायरेक्शन है दोनों अपोजिट है, तो इसका मतलब उनके बीच का एंगल 180 डिग्री हुआ, ठीक है। तो जब उनके बीच का एंगल 180 डिग्री हुआ तो मतलब वहाँ पे नेगेटिव Work डन हुआ।
ये तो आपको, ये तो आपने पहले भी पढ़ा होगा, तो ये एक बेसिक चीज़ है। तो देखिए जैसे हम चल रहे हैं तो जिधर फ्रिक्शनल फोर्स, जिधर हम चल रहे होते हैं फ्रिक्शनल फोर्स उसके उल्टी डायरेक्शन में लगती है। अब देखा हमने यहाँ पे थीटा 180 डिग्री है और कॉस 180 डिग्री की जो वैल्यू होती है वो माइनस वन होती है। तो जब हम ये वैल्यू हम पुट करते हैं फॉर्मूले में W equals to F dot S cos theta means F dot S cos 180 that will become minus F S. तो हमें यहाँ पे Work डन जो है वो नेगेटिव मिलेगा। अब हम पढ़ेंगे इसके बाद हमारी तीसरी कंडीशन। तो अभी ये लिखो, when F and S, S means displacement, are in opposite direction then the work done is negative. Direction then the work done is negative. Okay, अब थर्ड कंडीशन है कि अब हमें Work डन, हमने पॉजिटिव भी पढ़ लिया, नेगेटिव भी पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे कब हमें Work डन नहीं मिलता। ठीक है, एक कंडीशन तो हम पढ़ ही चुके हैं, ये दूसरी कंडीशन है कि कब हमें Work डन ज़ीरो मिलता है। तो जब हमारा फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का एंगल 90 डिग्री हो, मतलब both are perpendicular to each other. अब ये कंडीशन आपको कहाँ मिलेगी? ये कंडीशन आपको हमेशा ऐसे मिलेगी अगर हमारा कोई भी ऑब्जेक्ट का हॉरिजॉन्टल मूवमेंट है on the surface of earth, तो अगर हम वहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स देखेंगे जो कि टुवर्ड्स ऑफ अर्थ है, तो वहाँ पे हमें 90 डिग्री वाली कंडीशन मिलेगी। अब बात करते हैं कि कॉस 90 कितनी वैल्यू होती है, होती है ज़ीरो। तो means W equals to F dot S cos 90 and cos 90 zero होता है, इसका मतलब हमारा Work डन ज़ीरो है। ठीक है, अगर आप एंगल से आपको डिफ़िकल्टी होती है तो क्योंकि एंगल से भी आपको आना चाहिए, नाइन्थ के सिलेबस में नहीं है बट मे बी किसी और बोर्ड के सिलेबस में हो, तो मैं यहाँ पे एंगल्स भी इसलिए समझा देती हूँ। सो Work डन हमें ऐसी कंडीशन में ज़ीरो मिलता है जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो। ठीक है, एग्जाम्पल है जैसे हमारे पास एक मास है, ठीक है, एक उसने हॉरिजॉन्टल मूवमेंट किया on the surface of earth point A से पॉइंट बी पे, और जो, जो हमारी ग्रेविटेशनल फोर्स है अर्थ की, जो हमारी ग्रेविटेशनल फोर्स है वो टुवर्ड the earth है, अर्थ अपनी तरफ खींचती है ना। तो अगर हम डिस्प्लेसमेंट और ग्रेविटेशनल फोर्स के बीच का एंगल देखें तो वो 90 डिग्री है। इसका मतलब यहाँ पे अगर हम ग्रेविटेशनल फोर्स के सेंस में बात करें तो Work डन कुछ हुआ ही नहीं। ठीक है, हम यहाँ पे ध्यान रखना कि हम यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स की बात कर रहे हैं। चलिए एक एग्जांपल और लेते हैं। कुआँ है, एक वेल है, कुआँ, ठीक।
अब हमने क्या करा, हम इसमें दो तरीके से देखते हैं। एक बार हमने क्या करा, इसमें पानी भरा है, हमने क्या इसको रोप के साथ हमने बाल्टी बाँध दी है, हमने पानी भरा और पानी जब हम भरते हैं तो हम उसे ऊपर की तरफ खींचते हैं, तो हमारी फोर्स ऊपर की तरफ लग रही है। दिख रहा है आपको जैसे मैंने बनाया है, हमारी फोर्स ऊपर की तरफ लग रही है और बाल्टी भी तो हमारी ऊपर की तरफ खींच के आ रही है। इसका मतलब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन सेम है, ठीक है। अब देखो हम बकेट को खींचने के लिए ऊपर फोर्स लगा रहे हैं और भाई बकेट भी ऊपर ही आ रही है, मतलब जिधर हमने फोर्स लगाया उधर ही हमारा डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो यानी कि डायरेक्शन सेम है, तो हमें Work डन क्या मिला, पॉजिटिव मिला। लेकिन अगर हम यहाँ पे दूसरे सेंस में बात करें, चलिए अच्छा वो मैं बाद में बताऊंगी, पहले हम इतना डिस्कस कर लें कि जब हमने इस कंडीशन में देखा कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट सेम डायरेक्शन में, तो Work डन हमें पॉजिटिव मिला, ठीक। अब मान लो हमने यहाँ पे पुले सिस्टम लगा दिया। पुले सिस्टम होता है ना, ऊपर पुले बनी होती, बंधी होती है गोल गोल सी, उसमें एक रस्सी बंधी होती है। तो अच्छा, अब ये जो हमें रस्सी बंधी होती है, अब ये रस्सी हम नीचे की तरफ खींचते हैं, ना कि ऊपर की तरफ खींचते हैं। पहली कंडीशन में हम ऊपर की तरफ फोर्स लगा रहे थे, ठीक, अर्थ के उल्टी तरफ फोर्स लगा रहे थे। अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम नीचे की तरफ फोर्स लगा रहे हैं, है ना, जब पुले बंध जाती है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट ऊपर की तरफ हो रहा है, फोर्स हम नीचे लगा रहे हैं, लेकिन बाल्टी ऊपर की तरफ खिसक के आ रही है। तो यहाँ पे फोर्स और डिस्प्लेसमेंट जो होते हैं अपोजिट डायरेक्शन में है, तो Work डन हमारा नेगेटिव हुआ, ठीक। अब इतना तो आप क्लियर हो गया। पहली कंडीशन में सेम डायरेक्शन थी तो Work डन पॉजिटिव था, और दूसरी कंडीशन में अपोजिट डायरेक्शन हुई तो Work डन नेगेटिव हुआ। अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा है तो आप वीडियो को थोड़ा बैक करके फिर से समझ लीजिए, ठीक। अब फर्स्ट, अब हम लोग केस वाइज इसको डिस्कस करते हैं। तो पहला अगर हमने देखा कि जो हमारा फोर्स है ऊपर लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट भी ऊपर हो रहा है। दूसरे कंडीशन में अगर हम इसको दूसरे सेंस में बात करें, अगर हम ग्रेविटेशनल फोर्स को देखें तो ग्रेविटेशनल फोर्स तो नीचे की तरफ लग रही है। पहली बात हमने करी अपने फोर्स की, हमने फोर्स ऊपर लगाया तो डिस्प्लेसमेंट भी ऊपर हुआ, तो Work डन पॉजिटिव है। लेकिन अब हम अपनी फोर्स की बात नहीं कर रहे, अब हम ग्रेविटेशनल फोर्स की बात कर रहे हैं, वो तो अर्थ अपनी तरफ खींच रही है ना, जब वो अपनी तरफ खींच रही है और डिस्प्लेसमेंट ऊपर हो रहा है तो Work डन नेगेटिव हुआ, ठीक। और जो सेकंड कंडीशन है जहाँ पे हम फोर्स लगा रहे थे पुले सिस्टम से नीचे की तरफ और डिस्प्लेसमेंट ऊपर हो रहा था, अपोजिट था, और सेम इसी कंडीशन में जब हम ग्रेविटेशनल फोर्स देखेंगे वो भी नीचे की तरफ है और डिस्प्लेसमेंट ऊपर की तरफ है, तो वो भी वहाँ पे भी Work डन अपोजिट हुआ। थोड़ा समझने की कोशिश करिए, इसमें हो क्या रहा है। पहली बार हम जो पुले हैं, जो भी हम खींच रहे हैं, जब पुले हमने लगाया तो हम फोर्स नीचे की तरफ लगा रहे हैं, बाल्टी ऊपर की तरफ जा रही है, नेगेटिव हुआ। ग्रेविटेशनल फोर्स में भी क्या हो रहा है, हम नीचे की तरफ लगा, नीचे अर्थ अपनी तरफ खींच रहे हो लेकिन बाल्टी ऊपर जा रही है, तो भी Work डन हमारा नेगेटिव ही रहा। लेकिन फर्स्ट केस में दोनों की चीज़ें उल्टी हैं।
फर्स्ट केस में केस में आपको क्या मिल रहा है? फर्स्ट केस में आपको ये मिल रहा है कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट सेम डायरेक्शन में तो Work डन पॉजिटिव है। और अगर हम ग्रेविटी की बात करें तो ग्रेविटी उसको नीचे की तरफ खींच रही है, लेकिन बाल्टी ऊपर की तरफ जा रही है, तो हमारा Work डन नेगेटिव है। ठीक है, अब आप ये देखिए, हमने एक बॉल को फेंका, बॉल बॉल को फेंका तो एक जगह से दूसरी जगह गई, तो डिस्प्लेसमेंट में हम क्या लेते हैं, स्मॉलेस्ट डिस्टेंस लेते हैं, ठीक, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस लेते हैं, तो वो आपकी horizontal on the surface of earth S लिया, और हमारी ग्रेविटी टुवर्ड द अर्थ है, मतलब उनके बीच का एंगल कितना हुआ 90 डिग्री, तो Work डन जीरो। ठीक है, और एक चीज़ और कि Work डन की जो यूनिट होती है वो जूल होती है, मैं स्टार्टिंग में बताना भूल गई थी। Work की जो यूनिट होती है वो जूल होती है और न्यूटन मीटर होती है, क्योंकि आप फॉर्मूला जानते हैं कि W equals to F dot S है। फोर्स की न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट की मीटर, तो न्यूटन मीटर या फिर जूल, तो ये दो इसकी यूनिट है। और कहीं पे भी अगर आपको कंसेप्ट क्लियर नहीं हो रहा है, आप वहाँ पे वीडियो दोबारा देख लीजिए, आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। ये सिर्फ एंगल का खेल है और कुछ नहीं है। अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे एनर्जी, जो कि इसका नेक्स्ट टॉपिक है। एनर्जी बहुत टाइप की होती है, लेकिन हम यहाँ बेसिकली दो टाइप की पढ़ेंगे, kinetic energy and potential energy. और भी बहुत टाइप की एनर्जी होती है और इनको म्यूचुअली दोनों एनर्जी को, काइनेटिक पोटेंशियल को मैकेनिकल एनर्जी कहते हैं। एंड uh, यहाँ पे आपको ये मैं दूसरी वीडियो में बताएं बताऊंगी, तो wait for the next video. Okay, thank you, bye bye.